अच्छा तो सल्मान खान की आ रही है फिल्म भारत जी हाँ सल्मान खान की जो भारत फिल्म है इसमें बहुत सारे किर्दान निभाए जा रहे हैं सल्मान खान के दौरा मतलब की 17 साल 18 साल से बच्चे से लेके मतलब जवानी से लेके सारे तरह का किर्दान निभाए जा रहा है तो इस फिल्म में दिसा पतानी भी है और जैकी सुरॉफ भी है कैटीना कैव भी है मतलब बहुत सारे इंडरस्टी से जुड़े हुए लोग है तो जो भारत फिल्म है इसको नैशनल एवार्ड भी मिल सकता है जी हाँ खबर ये है कि दरसल जो सल्मान खान के फिल्म है भारत ये फिल्म जो है ये काफी सारे रिकॉर्ड तोड रही है इसके गाने भी और बहुत ही मतलब अलग अलग रिकॉर्ड तोड रही है और ऐसे में उमीद जताई जा रही है कि इसमें एक्टिंग भी सल्मान खान के काफी अच्छी हुई है और सल्मान खान इस फिल्म से काफी जादा उमीद लगाए बैठे हैं और आपको बताते चलें कि सल्मान खान की ये जो फिल्म है ये तो रिकॉर्ड तोड़ देगी क्योंकि एद के मौके पे भाईजान के फिल्म रिलीज होने वाली है और जब भी रिलीज होती है इद के मौके पे कुछ न कुछ धमाल होता ही है और खबर ये है कि अगर सल्मान खान के फिल्म ये ब्लॉक बस्टर जाएगी और इस फिल्म को काफी जादा पसंद किया जाएगा और सारे रिकॉर्ड तोड़ देगी तो वाजिब सी बात है भाईया कि मतलब इस फिल्म को नेशनल अवार्ड तो मिलेगा ही क्योंकि अब इतने सारे रिकॉर्ड तोड़ेगी तो सीधी सीधी बात है सल्मान खान को नेशनल अवार्ड तो मिलना ही है तो आपका क्या कहना है इस बारे में नीचे कमेंट सेक्षन में लिख के बताईए वहीं और भी बॉल्लीवूट खबरों से जुड़े रहने के लिए सब्सक्राइब कर ले टॉप ओपन फैक्ट्स और वीडियो को कर दो यार लाइक फटा फट धन्यवाद